अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम कटोरी को tuks किस तरह से डालें कि हमारे कटोरी के अंदर कोई प्रॉब्लम ना आए और हमारी कटोरी का जो नोक होता है वो ना निकले और बहुत ही फिनिशिंग से हमारी कटोरी अच्छे से बैठे। ये बहुत ही छोटी सी tip है, लेकिन बहुत ही काम की है, इसलिए आप वीडियो ज़रूर पूरा देखें। ये देखिए, ये हमारे दो साइड के पैटर्न हैं और ये कटोरी है। तो हम एक कटोरी इस साइड और एक कटोरी इस पैटर्न के साथ लगा लेंगे और सीधा उल्टा हम कटोरी के अंदर देख लेंगे, कपड़ा सीधा उल्टा देख लेंगे। नीचे का पैटर्न हम सीधा रखेंगे, कटोरी उल्टी रखेंगे और उसको हम ऊपर से सिलाई स्टार्ट करेंगे। ये देखिए, और कटोरी का जो हमारा पैटर्न है उसको हम खींचेंगे नहीं, बहुत ही आराम आराम से दोनों कपड़े एक ही प्रेशर के साथ हम जॉइंट करेंगे। इस तरह से हम उसी को डबल सिलाई करते हुए पक्का कर लेंगे। इस तरह से हम पहले हमने कटोरी को ऊपर से जॉइंट करना स्टार्ट किए, अब हम दूसरे पैटर्न को हम नीचे से कटोरी जॉइंट करना स्टार्ट करेंगे। ये देखिए, इस तरह से दोनों कपड़ों को हमें प्रेशर एक जैसे ही रखकर हमको सिलाई लगानी है, ताकि जो हमारी सिलाई के अंदर जो छोटी-छोटी चुन्नट आती है वो ना आए। एक प्रेशर से हम कपड़ा पकड़ेंगे तो हमारी सिलाई बहुत ही फिनिशिंग से और अच्छे से निकल कर आएगी। और इसी सिलाई को हम डबल कर लेंगे और उसको हम हल्का सा उंगली से प्रेस कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से ये है हमारा साइड का पैटर्न और कटोरी। इसको भी हम इसी तरह से उंगली से प्रेस कर लेंगे और फिर दोनों कटोरी हम पैटर्न के साइड में उठाकर पलट देंगे। ये देखिए, इस तरह से। और यहाँ पर हमें tuks डालते हुए ये ध्यान रखना है कि जिस जिस साइड से हमारी कटोरी के अंदर, जिस कटोरी के अंदर हमारी कांच की बाजू आएगी, जहाँ पर हम हुक लगाते हैं वो बाजू आएगी, तो वहाँ पर हम आधा इंच जो कटोरी का पैटर्न हम फोल्ड करते हैं वो ज़्यादा रखेंगे और जिस साइड में हमारा आई साइड आएगा वहाँ पे हम आधा इंच कम फोल्ड कटोरी को करेंगे, ताकि हमारी कम ज़्यादा ना हो, हुक और आई पट्टी जो है वो कम ज़्यादा ना हो सिलने के बाद। ये देखिए, नीचे से हम डेढ़ इंच लगा लेंगे, ऊपर से तीन इंच लेंगे और इस तरह से क्रॉस लाइन लगाते हुए tuks की मार्किंग करेंगे।
और उसी के ऊपर हम, ये मैं आपको बताने के लिए मार्किंग कर रही हूँ। ये देखिए, इस तरह से हम tuks की सिलाई लगाने के बाद ऊपर हम दो पॉइंट की सीधी सिलाई लगाएंगे। यही हमारी एक छोटी सी बहुत, लेकिन बहुत ही काम की tip है। यहाँ पर हम दो पॉइंट की ऊपर सिलाई सीधी लगाएंगे, इससे कि हमारी कटोरी जो है बहुत अच्छे से बैठेगी और जो नोक निकलती है वो नहीं निकलेगी। यहाँ पर हम tuks लगाने के बाद छोटी सी सीधी ऊपर दो पॉइंट की सिलाई लगाएंगे, इससे हमारी कटोरी बहुत अच्छे से निकल कर आएगी। ये देखिए इस तरह से। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़। Stay tuned, stay blessed.